Hello Students, Welcome to Life at EMU, मैं हूँ सेयद फजील और आप लोग कहते रहते हैं कि सर हमें EMU दिखाईए तो EMU की में बहुत अच्छी और बहुत ही important चीज है और famous भी है आप शायद देखकर पहचान भी गए होंगे, बहुत से student पहचान गए होंगे कि मौलाना आजाल लाइब्रेरी पर हैं, हम जो एशिया की टॉप लाइब्रेरी में आती हैं यहाँ पर books इतनी जादा हैं, उसके लिए famous है तो हम आज इस लाइब्रेरी के बारे में आपको पूरा दिखाऊंगा और एक आपको टूर कराने वालों कैसी अंदर से क्या है और कैसे बच्चे पढ़ते हैं तो आपको भी पता होना चाहिए क्योंकि बच्चे आना चाहते हैं तो आएंगे तो उन्हें पहले से आइडिया होना चाहिए कैसी है, क्या-क्या facilities है और आप अगर नहीं आप आ रहे हैं तो आप घर बैठे भी लाइबरेरी पूरी विजिट कर लेंगे सिर्फ इस वीडियो के थूट ठीक है तो वीडियो पूरी देखेगे इस किमत कीजेगा क्यों बहुत अच्छी चीज़े दिखने वाली है बाकी जो नए लोग होंगे उसने बता देता हूँ मैं AMU जामिय और के बारे में मैं वीडियो बनाता रहता हूँ एंटरेंस और के लिए गाइड करता हूँ तो सब्सक्राइब सभी कर लेना ठीक है सब्सक्राइब सभी लोग कर लीजे कोई मत छोड़िएगा अब चलिए हम स्टार्ट करते देखे सबसे पहले हम लोन में है यह पीछे आपको दिख रही है मोला नाजाल लाइब्रेरी है यह पूरी इधर से इधर तक बिल्डिंग है और इसके सामने यह लोन है यहाँ पर भी देखे बच्चे बैठके पढ़ते रहते हैं आप पीछे अब हम अंदर साइड चलते हैं तो यहाँ से देख सकते हैं आप यह जो मैं लोन में ता इससे निकल रहे हैं और यह सीधा मोला नाजाद लाइब्रेरी की एंट्री है तो अब हम एंट्री करने वाले हैं यहाँ से एंट्री करके मैं आपको दिखाऊँगा सब चीज कैसे है तो ये आप देख सकते हैं ये केटलोग है यहाँ पर कोई बुक्स वगरा सेर्च करनी होती है तो बुक्स सेर्च करते हैं कि लाइबरेरी में कौन सी बुक एवेलेबल है और उसका रेफरेंस नंबर वगरा लेना पड़ता है तब उससे आपको बुक्स मिल जाती है और ये एंट्री यहाँ पर बुक्स वगरा लग रही है यहाँ पे तीन पोर्शन है एक इधर है और यह रिसर्ज डिवीजन है यहाँ पे पीएजडी स्टुडेंट्स रहते हैं यह बुक्स वगरा लग रही है बागी उपर यहाँ जाने का भी रास्ता है एक इधर जनरल रेडिंग रूम है और एक इधर है ब्लोक तो अभी हम साइड जाने वाले हैं लेकिन कोई वोइस नहीं रखोंगा मैं कुछ बोलूंगा नहीं क्योंकि अंदर बच्चे पढ़ रहे हैं तो इसलिए बोलना सही नहीं रहेगा तो इसलिए मैं आपको बस दिखा देता हूं देखे यह जनरल लेडिंग रूम है इसमें दिखा देता अलग अलग टाइफ से लिखो शर्मा और जो भी हैं अलग-अलग से देखे यह इतने सार हैं तो केटलोग है उससाब से नाम वगर से सर्च कर देते हैं तो अब हम एक MR रेडिंग रूम है जो उसमें जाने वाला है यह देखे हैं MR रेडिंग रूम है इसमें बोलने वाला नहीं हो दिखा देता हूँ आपको वसे एक से व्यू हमने दिखा दिये दो सेक्शन तो मैंने दिखा दिया है और यह रिसर्च डिवीजन होगे इसमें पीएजडी स्कॉलर्स वगरा पढ़ता है इसलिए अंदर नहीं जाएंगे तो सीनियर हैं और यह सर्कुलेशन डिवीज है लाइक जब आप लाइबरेरी कार्ड वगरा बनवाते हैं तो यहां सोता है तो यह ओफिस टाइमिंग में खुलता है बंध है और यहां पे एक बाबे सेयद का सेंपल बना हुआ देखे कितना कोफ़सूरत बना हुआ है बाबे सेयद आप जानते होंगे इन्वेस्टी का बिल्कुल सेंटर है लाइबरेरी का इसमें सेंटर में अधर साइड उधर साइड हो गएते दो तो और एक यहां पर एक उपर भी है स्टेर से जाकर वह मैं उधर साइड से भी दिखा दूआ एक अंदर जाकर है जानी उस परोगाया रहते हैं लेकिन हम इधर साइड चलते ह से बनी यह अंदर से आप देख सकते हैं इसलिए मैं आपको अंदर का पूरा व्यू दिखाने लाया हूँ और यह इधर साइड वाश्रूम वगरा है वाश्रूम तो क्या है क्या ही दिखाएं ठीक है जैसे होता है उधर साइड एक तो यह हो गया यहां पर रिडिंग रूम से पर चाहिए हो कुछ चाहिए होगा तो यहां से खरीज सकते हैं और भी चीज़े मिलती है यहां पर आपको रिसॉर्स दोगरा और एक अनदर सेक्षन है जो डलाई लामा बोला जाता है वह उपर है तो हम उपर जाकर आपको दिखा देते हैं ठीक है यहां पर थोड़ा अंदर से दिखा देता हूं जैसे चेर टेबल लगी हुए है देखी आप देख सकते हैं चेर टेबल लगी है ऊपर कोई एसी की फैसिलेटी नीचे लगी हुई है यहां पर आपको पंक्य में बैटना पड़ेगा नीचे पूरा एसी है फुली एसी है तो यहां से हम वापस चलते हैं और आपको मैं न्यूस पेपर रीडिंग वगारा का दिखा देता हूं और एक और सेक्शन है वहां पर न्यूस पेपर वगारा मिलते हैं तो वहां से भी बहुत खूबसूरत है आपको यह नहीं लगने चाहिए वीडियो खतम होगी तो आपको बहुत अच्छी ज जो सामने हैं न्यूस पेपर वगारा रहते हैं यहां पर बच्चे पढ़ते भी हैं और यह इधर गल्स का रीडिंग रूम है गल्स ही एलाओ आपर तो यह था एक और जो बाकी हैं वो भी मैं दिखा देता हूं तो हम करीब सा आपको दिखा देते हैं लेकिन बोलेंगे नह देख सकते हैं यहां पर बच्चे सुगोन से पढ़ रहे हैं अराम सा पना बच्चे फोकस पढ़ रहे हैं यहां पर देखिए एक सेक्षन यह भी होगा कंप्यिटर अप्लिकेशन डिविजन्स का हो गया और यहां पर मैनिस्क्रिप डिविजन्स है इसमें एक म्यूजियम और यह बहुत सारी चीजें रह Immediately है यह खोडा है और यह उसमें में जगा हो गया तो लग नहीं यह घुर दिदर कर दो ना कि उसमें ज्ञाटे ना ओव बना रहुखा है और बाकी बुक्स वगरा अवेलेबल है वो मैंने जो दिखाया तो ओफिस महाँ पर अंदर जाकर वगरा मिलती है उसमें बुक्स आपको मिल जाएंगी कि अगर आपको बुक इशु करानी है उसमें लाइबरेरी कार्ड बनता है उसके इसाब साब के इलेक्ट्रोनिक कार्ड होता है उसके आपकी बुक होती है बुक्स मिलती है उसमें अवेलेबल है और आपको पता है लाग को बुक हैं यहाँ पर यहाँ पर बहुत जादा बुक्स अवेलेबल हैं एक महीना और जितना भी रहता है आपको issue करानी होती है, मिल जाती है तो मैं दिखा दूँआ बाकी फिर कभी जहां से book issue होती है, books कितनी सारी रखी है पूरा एक building है, मुआपित बहुत सारी books है, मैं आपको किस दिन दिखा दूआ अभी वो बंद है और यहां पर हमारी वीडियो एंड हो जाती है बाकी और भी चीजों के बारे में दिखाता रहोंगा बस इसलिए चैनल पर बने रही है वीडियो लाइक कर दीजेगा बहुत महिनत से बनी है और चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलेगा वीडियो देखने के धिले थेंग्यू